उपस्थित हैं पद्मश्री उमाशंकर पांडे जी के साथ, जिन्होंने पानी को लेकर के काफ़ी काम किया है और उनके अथक प्रयासों और मेहनत का ही कारण है कि आज वह पद्मश्री से नवाजे गए हैं। आज हमारे बीच उपस्थित हैं bundelkhand ट्रिपल्स में, हम उनका हार्दिक स्वागत करते हैं। पंडित उमाशंकर जी,
बहुत बहुत धन्यवाद।
bundelkhand अंचल के लिए जिस तरह से आपने पानी के लिए काम किया, वैसे तो माना जाता है कि bundelkhand अंचल काफ़ी पानीदार है, लेकिन वर्तमान की जो परिस्थितियां हैं उनसे आप कैसा महसूस करते हैं पानी को लेकर?
वर्तमान परिस्थिति में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी जो देश को पानीदार बनाने की दिशा में उन्होंने मुख्यमंत्री रहते हुए जो प्रयास किए थे, वह प्रयास पूरे देश में कर रहे हैं। और उसका उदाहरण है जल जीवन, हर घर नल हर घर जल। समुदाय के आधार पर पुरखों की जो जल जोड़ने के बेजोड़ तरीके हैं, जो आज भी कामयाब हैं, उस दिशा में हम खेत पर मेड़, मेड़ पर पेड़, वर्षा की बूंदें जहाँ गिरें वहीं रोकी जाए, इस दिशा में सामुदायिक प्रयास कर रहे हैं। bundelkhand में पानी की कमी कभी नहीं रही है। पानीदार यहाँ का घोड़ा, आग यहाँ के पानी में, बुंदेलों की सुनो कहानी, बुंदेलों की वाणी में। तो पानी यहाँ पर्याप्त मात्रा में रहा है। परिस्थितियाँ चूँकि पानी ढलान में है इसलिए बह जाता है, पानी रोकने की ज़रूरत है।
जैसा कि आपने कहा पानी रोकने की ज़रूरत है, तो आज देखा जाए तो चंदेलकालीन तालाब हमारे bundelkhand में काफ़ी बड़ी तादाद में है, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि कई वर्षों से इन तालाबों का या तो उत्खनन नहीं हुआ है, और अगर उत्खनन हुआ है तो कागज़ों में हुआ है। तो जिस तरह से पानी हम कैसे रोकें, क्योंकि लगातार उत्खनन न हो पाने के कारण मिट्टी हो, हो गई है तालाबों में और पानी का जो स्तर है वो भी काफ़ी कम होता जा रहा है। तो ऐसी स्थिति में हमको जल संरक्षण के क्या उपाय किए जाने चाहिए शासन तौर पर?
देखिए, बुंदेलों की जो जल संरक्षण विधि है, चंदेलों की जल संरक्षण विधि है, परिहारों की जल संरक्षण विधि है, प्रतिहारों की जल संरक्षण विधि है, गोंडवाना में गौड़ों की जल संरक्षण विधि है, और यहाँ पर जुझार वंश की जो जल संरक्षण विधियाँ थीं, ये सारी जो जल संरक्षण की विधियाँ हैं, वो सारी विधियों का एक ही उनका जो उपाय था समुदायिक, तो समुदाय की पहल, चूँकि दुनिया में पानी बनाया नहीं जा सकता, केवल बचाया जा सकता है, और विकास के लिए बहुत सारी चीज़ ज़रूरत होती है विकास के लिए। उनमें से ये बेजोड़ जो जगह है, बेजान, जैसे आप मकान बनाते हैं तो उसमें सीमेंट लगाते हैं, बालू लगाते हैं, ईंटा लगाते हैं, लेकिन जब तक पानी नहीं लगाएंगे तब तक वो बनेगा नहीं। तो पानी बेजोड़ को भी जोड़ता है और जान डालता है। साथ में पुरखे हमारे क्या थे, सौ ग्राम पानी में नहाते थे। सौ ग्राम पानी का मतलब ये था कि तालाब में जाते थे, डूब के नहाते थे। अब हम क्या करते हैं, सौ किलो पानी में नहीं नहा पाते, समरसेबल चलाते हैं, सौ किलो पानी में आते हैं, तब भी पीठ में साबुन लगा रहता है। तो जो हमारी पुरानी विधियाँ थीं उनके अनुसार हम पानी को रोकें, पानी बनाएं नहीं, बचाएं, और पानी का, पानी की खेती करें। वर्तमान परिस्थिति में वर्षा की बूंदें अगर खेत में गिरे तो खेत में रोकिए, जंगल में गिरे तो जंगल में रोकिए, गाँव में गिरे तो गाँव में रोकिए, घर में रोको तो घर में रोकिए और तालाब में गिरे तो तालाब में रोकिए। हमारी दुनिया में कोई वैज्ञानिक बादल नहीं बना सकता, बादल ला नहीं सकता, बादल को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, बादल को फाड़ नहीं सकता, लेकिन हमारे पुरखों के पास विधि थी। आपको याद होगा कि 2008 में ऑस्ट्रेलिया में पानी का संकट हो गया था और ऑस्ट्रेलिया वासियों ने जिस तरह से पानी के संकट पर काबू पाया है और 2014 में ऑस्ट्रेलिया पानीदार बन गया छः साल में। अब समझिए इजराइल में पानी का संकट था, लेकिन इजराइल ने जो पानी का समाधान दिया वो पूरी दुनिया में एक अद्वितीय इजरायली जाना जाता है। अब आप समझ रहे हैं कि दुनिया की सबसे खूबसूरत सिटियों में से एक केप टाउन, जहाँ हम लोग क्रिकेट मैच देखते थे जब हम छोटे छोटे थे और क्रिकेट मैच आया था तो क्रिकेट मैच देखा करते थे दूरदर्शन पे। आज केप टाउन जो दक्षिण अफ्रीका की खूबसूरत राजधानी थी, पंद्रह तारीख से इमरजेंसी लग जाएगी पंद्रह जून को, और वहाँ हर एक व्यक्ति को केवल पंद्रह लीटर पानी मिलेगा। पंद्रह लीटर पानी में नहाएगा, भोजन बनाएगा, क्या करेगा? तो आप समझिए भारत में बेंगलोर में पानी कम हो गया है, चेन्नई में पानी कम हो गया है, दिल्ली के बाद खुद पानी नहीं है, वो उत्तर प्रदेश और हरियाणा पंजाब से पानी मंगाती है। ऐसे में पूरी दुनिया में जल संकट है। हम सबको एक सामूहिक भागीरथी प्रयास करने होंगे। हमारे देश में पांच जल योद्धा पैदा हुए। पहले जल योद्धा हुए महाराज भागीरथ, जो गंगा को लेकर आए। दूसरे जल योद्धा हुई माता अनुसुईया, जो मंदाकिनी लेकर आई। तीसरे जल योद्धा हुए महाराज भोज, जिन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा तालाब बनाया भोपाल में। पांच पांचवी जल योद्धा पैदा हुई, उनका नाम था महारानी दुर्गावती, जिन्हें गोंडवाना में गौड़ों के क्षेत्र में हजारों तालाब बनाए। फिर छठवीं जल योद्धा पैदा हुई महारानी अहिल्याबाई होलकर, जिन्होंने बहुत पानी के लिए काम किया। और अब जो यो, जो योद्धा जल योद्धा है पूरे दुनिया और देश में, उनका नाम है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने आज़ादी के पचहत्तरवें अमृत महोत्सव में पचहत्तर तालाब बनाए, हर जिले में पचहत्तर तालाब। और जब भी वो मन की बात करते हैं, जब भी वो सामाजिक सरोकार की बात करते हैं, पानी और पेड़ उनके विषय में होता है। पेड़, एक पेड़ दस पुत्र समान। जब हम अनंत की यात्रा में जाएंगे, हमारा जीवन समाप्त होगा, अग्नि लगेगी, तो हम पाँच कुंटल लकड़ी चाहिए, मुझे पाँच कुंटल लकड़ी चाहिए, मेरी माँ को पाँच कुंटल चाहिए, मेरे पिता को पाँच कुंटल चाहिए, पाँच कुंटल मेरी पत्नी को चाहिए, अर्थात बीस कुंटल लकड़ी हम अपने साथ ले जाएंगे। क्या हमने ये सोचा है कि हम पाँच पेड़ लगाएं? यदि हम पाँच पेड़ नहीं लगाते तो हम धरती का कर्ज हमारे ऊपर है। भारत, जी जी जी।
जखनी मॉडल जो आज पूरे देश में प्रसिद्ध हुआ है, उसको लेकर के आपके हिसाब से क्या संरचना देश में तैयार की जानी चाहिए जिससे कि पानी को रोका जा सके और मेड़ पर पेड़ के माध्यम से जो आपका एक तरीका है वह आप बताने का प्रयास करें।
जलवायु परिवर्तन, जल और वायु में दोनों में परिवर्तन हो गया है। अगर दोनों को ठीक रखना है तो पुरखों की जो विधियां थीं, जल जोड़ने के बेजोड़ तरीके थे, खेत पर मेड़ बनाओ, मेड़ पर पेड़ लगाओ। पुरखे बाग लगाते थे, कुआं खुदवाते थे, तालाब खोदते थे, समुदाय के आधार पर पानी बचाना सरकार का काम नहीं है, समाज का काम है। समाज ही सदियों से लाखों तालाब बनाता था, कुएं बनाता था, मंदिर बनाता था, जलाशय बनाता था। आज वो समाज कहाँ गया है? इन तालाबों को गंदा कौन कर रहा है? खजुराहो का तालाब, खजुराहो तो जल संरक्षण का मेरी समझ में एक तरह का अनुसंधान केंद्र है। और वर्तमान परिस्थिति में जिस तरह खजुराहो ने पानीदार अपने को बनाया, यहाँ के सामाजिक कार्यकर्ताओं ने खजुराहो के तालाब में पानी भरा है, राज्य समाज सरकार ने जो काम किया है वो देखने लायक है। मैंने दस साल पहले देखा था, सामने का तालाब है, एक भी पानी नहीं था, लेकिन आज खजुराहो ने जो काम करके दिखाया है अद्वितीय है। और मेरा मानना है जखनी मॉडल तो जो हमने समुदाय के आधार पर एक रुपया कहीं से अनुदान नहीं लिया, मेरी कोई एनजीओ नहीं है, कोई संस्था नहीं है, कोई कार्यालय नहीं है, कोई ऑफिस नहीं है। हमारा जखनी मॉडल तो पहले चार सौ सत्तर ग्राम पंचायतों में लगाया सरकार ने, फिर एक लाख गांव में लगाया उत्तर प्रदेश सरकार ने, नीति आयोग ने पूरे देश के लिए कहा है और जल शक्ति मंत्रालय कह रहा है हर गांव बनेगा जखनी की बात जल ग्राम। तो हम सबको सामुदायिक प्रयास करने होंगे। हम सबको जो जहाँ खड़ा है, पानी की बचाने की बात मंदिर से चले, पानी बताने बचाने की बात मस्जिद से चले, मंदिर पानी बचाने की बात गुरुद्वारे से चले, पानी बचाने की बात मस्जिद से चले और शैक्षणिक संस्थाओं से चले, धार्मिक लोग, सामाजिक लोग, विद्यालय, विद्यार्थी, समाज, किसान, व्यापारी, सब पानी बचावें, सब पानी बचाएंगे। पानी बनाया नहीं जा सकता, केवल बचाया जा सकता है। खेत पर मेड़ बनाइए, मेड़ पर पेड़ लगाइए और जल में जगदीश है, पानी को परमेश्वर कहा गया है।
तो ये थे हमारे बीच पद्मश्री उमाशंकर पांडे जी, जिस जिनसे हमने पानी को लेकर चर्चा की। अभी तक के लिए मैं खजुराहो से राजीव शुक्ला, उमाशंकर पांडे जी के साथ। धन्यवाद, नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी, बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी।